फ्रेंड, हम बनाएंगे आज eggless chocolate cake. तो चलिए शुरू करते हैं। इसलिए टू टेबल स्पून जितना मैंने हल्का गर्म पानी ले लिया है। इसमें हम डाल देंगे वन टीस्पून जितना इंस्टेंट कॉफ़ी, मिक्स कर देंगे। यहाँ एक बाउल में हम एक कप चीनी ले लेंगे और इसमें हम और इसमें ऐड कर देंगे एक कप हल्का गर्म पानी और इसे तब तक मिक्स करेंगे जब तक चीनी हमारा पूरी तरीके से गल ना जाए। आप देख सकते हैं। और उसके बाद हम कॉफ़ी वाला मिक्सचर इसमें ऐड कर देंगे। वन थर्ड कप जितना refined oil ऐड कर देंगे। वन टेबल स्पून जितना इसमें lemon juice ऐड कर देंगे और vanilla essence इसमें ऐड कर देंगे और इन सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। अब स्ट्रेनर लगाएंगे, इसमें one cup plus half cup जितना हम इसमें मैदा डालेंगे, छान लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे वन फोर्थ कप जितना cocoa powder, इसमें वन टीस्पून जितना baking powder, half teaspoon जितना बेकिंग सोडा और वन फोर्थ टीस्पून जितना नमक। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से छान लेंगे। अब इन सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे और एक लम्स फ्री बैटर बना लेंगे। आप देख सकते हैं ये हो गया है हमारा। अब cake टिन लेंगे, उसकी अच्छे से ग्रीसिंग कर लेंगे। यहाँ मैंने बटर पेपर यूज किया है, आप चाहे तो व्हाइट पेपर भी यूज कर सकते हैं, कोई ब्राउन पेपर यूज कर सकते हैं। इसके ऊपर भी इसकी ग्रीसिंग कर देंगे ऑयल से और अब हम बैटर को इसमें ट्रांसफर कर देंगे। यहाँ मैंने पैन को दस मिनट हाई फ्लेम पे प्रीहीट कर लिया था। उसके बाद हम इसमें cake टिन प्लेस कर देंगे और तीस से चालीस मिनट तक हम इसे बेक करेंगे या फिर तब तक जब तक ये पूरी तरीके से ना हो जाए। अब हम लो हीट पे बेक करेंगे इसे और उसके बाद हम टूथपिक इंसर्ट करके चेक करेंगे और आप देख सकते हैं ये क्लीन आया है, यानी ये हमारा हो गया है। अब इसे निकाल के हम ठंडा होने डाल देंगे। यहाँ एक बाउल में डार्क चॉकलेट ले लेंगे थ्री फोर्थ कप और milk chocolate one fourth cup ले लेंगे और यहाँ एक पैन में हाफ कप जितना हैवी क्रीम ले लेंगे या फिर आप कोई भी क्रीम यूज कर सकते हैं और इसे हम उबाल आने देंगे। आप देख सकते हैं इसमें उबाल आना शुरू हो गया है। तो अब हम इसे चॉकलेट में ऐड कर देंगे और इसे हम पाँच मिनट ढक करके छोड़ देंगे। पाँच मिनट के बाद अब हम क्रीम को मिक्स करेंगे फ्रेंड्स और आप देखेंगे कि ये बहुत जल्दी मेल्ट हो जाएगा। तो अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे और अब हम इसे रूम टेम्परेचर पे आने के लिए छोड़ देंगे। और यहाँ पे हमारा cake हो गया है पूरी तरीके से ठंडा। तो अब हम इसे डिमोल्ड कर लेंगे। बटर पेपर जो है उसे हम निकाल देंगे। और फ्रेंड्स अब आपको जितने लेयर में कट करना है आप इसे कट कर ले। मैंने इसे दो पार्ट में ही कट किया है। पहला पार्ट हम इसे साइड कर देंगे और अब फ्रेंड्स इसमें हम डालेंगे शुगर सिरप। हम पूरे cake में बहुत अच्छे से फैला देंगे। उसके बाद हमने जो चॉकलेट गनाश को बनाया था वो हम इसमें डाल देंगे। ठंडा होने के बाद ये थोड़ा थिक सा हो जाता है। अब इसे हम अच्छे से फैला के इसके ऊपर फ्रेंड हम डाल देंगे दूसरा cake का पार्ट जो हमने कट करके अलग रखा था और उसके ऊपर हम फिर से चॉकलेट गनाश डालेंगे और इसे हम पूरी तरीके से चॉकलेट से कवर कर लेंगे। तो फ्रेंड मैंने पूरे अच्छे से कवर कर लिया। अब अपने इसे अपने पसंद से इसे डेकोरेट कीजिए। मैंने थोड़ा स्प्रिंकल डाल के इसे डेकोरेट किया है। तो उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक करें, हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन तो जरूर टैप करें। धन्यवाद।